Ovulation problem, fertilise problem या फिर एग रिलीज़ होने की प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम महिलाओं में कॉमन होती है, जिसके कारण वो गर्भ धारण नहीं कर पाती। आज की video में हम बात करेंगे कि इनसे निजात कैसे पा सकते हैं और सबसे कामयाब तरीका इनसे निजात पाने का क्या है। लेकिन उससे पहले आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video. तो बात करते हैं कि अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है कि आपके एग है जो वो सही टाइम पर नहीं बनते हैं, रिलीज़ नहीं होते हैं, टाइम पे फूटते नहीं हैं, उनका साइज़ सही नहीं रहता, ovulation टाइम रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम आपको होती है, अगर आपको ये सब प्रॉब्लम हो रही है तो आपको क्या इसका इलाज है? इसका इलाज है hcg injection. ये मार्केट में तीन तरीके के आते हैं, मैं पहले इसको शेयर कर चुकी हूँ आपको। आज हम बात करेंगे सबसे कामयाब वाले की, यानी कि टेन थाउजेंड की। मैंने पहले आपको video में शेयर किया था कि ये तीन तरीके के हैं, टू थाउजेंड, फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड। ये किस लिए लगाए जाते हैं? ये जो महिलाओं के अंदर जो एग बनते हैं, जो वो उनकी क्वालिटी अच्छी नहीं आती तो ये लगाए जाते हैं, जिससे कि महिलाओं के अंदर एच सी जी हार्मोन्स बढ़े और इसमें एग को बढ़ने में और रिलीज़ होने में मदद करें। तो जिस हिसाब से महिलाओं में जो प्रॉब्लम होगी, जितनी कमी होगी, उस हिसाब से उस क्वांटिटी में लगाए जाते हैं। अधिकांश महिलाओं को टेन थाउजेंड लगाए जाते हैं, जिससे कि एग की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है और ये सबसे ज़्यादा कामयाब भी रहता है। तो अगर आपको भी ऐसी कोई प्रॉब्लम है, आप डॉक्टर से एडवाइस ले सकते हैं, और या फिर अगर आपको इंजेक्शन लगा है तो मैंने बता दिया कि ये क्यों लगा है। अब इसके बाद में लगाने के बाद में सावधानियाँ क्या-क्या रखनी चाहिए। नॉर्मल सी इसके जो प्रोसीजर है वो है, आपको लगाने के छः घंटे बाद रिलेशन में आना है और बारह घंटे से पहले आपको रिलेशन में ज़रूर आना है, यानी कि छः घंटे के बाद और बारह घंटे से पहले आपको दो बार रिलेशन में आना है। इसके बाद को आपको रिलेशन में आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इससे पहले आपको रिलेशन में ज़रूर आना है। इसके बाद बात करेंगे कि आपको खाना क्या है। खाने का कुछ ऐसा नहीं है, नॉर्मली जो आप खाना खा रहे हैं हेल्दी फूड खाइएगा, फल वगैरह खाइएगा, वही आपको खाने हैं। बात करेंगे कि इसके साइड इफ़ेक्ट की। साइड इफ़ेक्ट इसके कुछ नॉर्मल भी हो सकते हैं, हाई भी हो सकते हैं। अगर नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो सर में दर्द होना, चक्कर आना, उल्टी आना और लूज़ मोशन की प्रॉब्लम, तो ये कुछ कॉमन प्रॉब्लम है जो हो सकती है। कई महिलाओं को दर्द की शिकायत भी होती है, पेटों में दर्द यानी कि आपके पेट में निचले हिस्से में दर्द होना, ये भी एक कॉमन सी प्रॉब्लम इसके अंदर है। अगर बात करें इसकी सीरियस प्रॉब्लम की, तो कई बार महिलाओं को दर्द बहुत दिनों तक चलता है, चार पाँच दिन तक चल सकता है। इसके बाद बात करें कि महिलाओं को बुखार चढ़ सकता है। अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम आपको आ रही है तो आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, उनसे शेयर करना चाहिए। कभी-कभी ये इंजेक्शन जहाँ पर लगता है वहाँ पर थोड़ा निशान पड़ जाता है, तो ये भी आपके लिए कॉमन है, इसमें आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है।
अगर बात करें इस इंजेक्शन के कॉस्ट की जो, तो इस इंजेक्शन का कॉस्ट 800 से लेके 1000 के बीच में आता है। कहीं कहीं ये 1200 का भी मिलता है। तो इंडिया में इसकी कॉमन जो कॉस्ट है वो यही है।